स्वागत है हमारे चैनल educational kranti में। दोस्तों यहाँ पर नई वैकेंसी आपके लिए लेकर आए हैं। काफ़ी समय से यहाँ पर जो है इंतजार भी था कैंडिडेट को। यहाँ पर पर्यवेक्षक महिला anganwadi कार्यकर्ता, इसके अंतर्गत दोस्तों यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है, जिसके अंतर्गत आप देख सकते हैं 175 पोस्ट आपको यहाँ दिखाई दे रही थी, जो कि गैर अनुसूचित क्षेत्र की है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर 3 पोस्ट यहाँ पर, अ, हॉरिजॉन्टल रूप से यहाँ पर दी गई है। इसके अलावा अनुसूचित क्षेत्र की 27 वैकेंसियाँ भी हैं और साथ ही साथ दोस्तों उनको भी यहाँ पर टा-, बांटा गया है विशेष योग्यता के आधार पर। तो दोस्तों इसमें क्या योग्यता मांगी गई है और किस प्रकार से इसके फॉर्म यहाँ पर फिल किए जाएंगे, वो सारी जानकारी दोस्तों यहाँ पर देने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर योग्यता पर विचार करते हैं और योग्यता आपको यहाँ पर बता देते हैं कि किस प्रकार से इसमें योग्यताएं रखी गई है। सबसे पहले आपको योग्यताओं पर लिए चलते हैं। इसमें दोस्तों कुछ, अ, गेम्स वाले कैंडिडेट को भी 2% आरक्षण मिलता है, तो उनके लिए भी यहाँ पर कैटेगरी वाइज और दिव्यांगजनों के लिए भी यहाँ पर वैकेंसियाँ, अ, आरक्षित की गई हैं, उनको यहाँ पर विशेष लाभ मिलने वाला है। वेतनमान जो रहेगा वो दोस्तों आपका जिस प्रकार से सरकारी मैट्रिक पे लेवल 7 का जो होता है उसी प्रकार से आपको पारिश्रमिक राज्य सरकार के द्वारा यहाँ पर दिया जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों ये पर्यवेक्षक की वैकेंसी है, जिसमें कि दोस्तों आपका ट्रेनिंग, अ, रहेगी, परीक्षा अवधि रहेगी, उसके दौरान यहाँ पर मासिक नियत पारिश्रमिक दे दिया जाएगा जो सरकार का समय समय पर नियत किया जाता है। और सीधी भर्ती में यहाँ पर जिस प्रकार से नियुक्ति के 2 वर्ष तक आपकी, अ, परीक्षा अवधि चलती है, तो वो यहाँ पर, अ, वही नियम आपका रहने वाला है। जिस प्रकार से इसके अतिरिक्त भत्ते, महंगाई भत्ता, मह-, शहरी भत्ता, वे-, विशेष वेतन भत्ता, ये आदि देय नहीं होंगे आपकी परीक्षा अवधि के दौरान। अब दोस्तों आपकी पात्रता को समझें, पात्रता किस प्रकार से यहाँ पर दी गई है। दोस्तों यहाँ पर आपकी पात्रता में देखें तो पात्रता में आपका यहाँ पर, अ, ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है। इसके साथ साथ दोस्तों आपके पास 10 साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस anganwadi में, अ, वर्कर के तौर पर यहाँ पर होना चाहिए। इसके साथ साथ दोस्तों ये आपके पास कोई भी एक, अ, कंप्यूटर डिप्लोमा होना चाहिए। तो कंप्यूटर डिप्लोमा में आप यहाँ पर या तो कोई भी सर्टिफिकेट कंप्यूटर कोर्स कर चुके हैं या आपने कोपा भी कर रखा है तो भी यहाँ पर अप्लाई करेंगे, कंप्यूटर साइंस से कर रखे हैं तो भी अप्लाई करेंगे, या आपने यहाँ पर आपका सबसे बड़ा प्रश्न होगा कि D C A P G D C A यहाँ पर चलेगा कि नहीं। तो D C A P G D C A यहाँ पर चलने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन, तो डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन यहाँ पर जो है चल जाने वाला है। और साथ साथ पी जी डी सी ए भी चल जाएगा, अ, और साथ साथ कंप्यूटर साइंस का जो डिप्लोमा होता है वो भी चल जाने वाला है। कंप्यूटर साइंस में डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग होती है पॉलिटेक्निक से, वो भी चल जाने वाली है। अ, इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो स्टेट सर्टिफिकेट होते हैं वो भी यहाँ पर चल जाने वाले हैं। इसके अलावा बोला गया है कि आपको देवनागरी लिपि अर्थात हिंदी में यहाँ पर जो है ज्ञान होना चाहिए और, अ, साथ साथ राजस्थान की संस्कृति का भी ज्ञान यहाँ पर होना चाहिए। इसी किसी भी प्रकार की जो, अ, ऐसा व्यक्ति जो सीधी भर्ती के नियमों में अनु अनुसूचियों में या उचित पद में यहाँ पर शैक्षणिक अर्हता जैसे पाठ्यक्रम में अंतिम वर्ष की परीक्षा में उपस्थित हो चुका है या चुकी है तो उस पद के लिए आवेदन करने का पात्र होगा। तो आप यदि लास्ट ईयर में भी यहाँ पर एजुकेशन में हैं तो आप यहाँ पर पात्रता रखते हैं। इसके अलावा जो एजेंसी रहेगी उसकी शैक्षणिक अर्हता परीक्षा की तिथि से पूर्व अर्जित कर लेना जरूरी है। परीक्षा की तिथि से पहले आपको ये योग्यता अर्जित करना होगा। इसके साथ साथ दोस्तों अन्य योग्यताओं के बारे में बात, इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आपका स्वास्थ्य भी के बारे में बताया गया कि आपकी अच्छी मानसिकता और शारीरिक स्वास्थ्य होना चाहिए। साथ साथ दोस्तों आपके चरित्र के बारे में भी बात की गई है। सीधी भर्ती और आवेदक पद का चरित्र के बारे में भी यहाँ पर घोषणा की जाई गई है। साथ साथ राष्ट्रीयता के बारे में बात की गई है और आयु भी यहाँ पर दर्शाई गई है जो आपकी अठारह से चालीस के बीच यहाँ पर होनी चाहिए। इस प्रकार से दोस्तों ये पूरी जानकारी है कि जिसमें कि आपको आयु से लेकर सारी जानकारी यहाँ पर दे चुके हैं। अब दोस्तों इसमें पेंशन के बारे में देख सकते हैं, जिस प्रकार से नए नियुक्त होने वाले कर्मचारी को निम्नानुसार राज्य की जो पेंशन होगी वो यहाँ पर दी जाएगी, चाहे वो न्यू पेंशन स्कीम हो चाहे यहाँ पर जो है पुरानी पेंशन स्कीम हो। इसमें दोस्तों आपको जो अप्लाई करने की लास्ट डेट होगी वो इक्कीस तीन रहेगी और इक्कीस दो से आपके यहाँ पर फॉर्म फिल होना शुरू हो जाएंगे। इसके साथ साथ विवाह पंजीयन के बारे में भी जानकारी दी गई है। यदि आपने विवाह पंजीयन कराया है, विवाह हो चुका है, तो उसकी जानकारी भी यहाँ पर उपलब्ध कराना होगा। परीक्षा का आयोजन जो है वो कंप्यूटर आधारित अर्थात C B C B T form में ही होगा और या यहाँ पर टेबलेट फॉर्म में हो सकता है या ऑफलाइन मोड में, किसी भी तरीके से आयोजित की जा सकती है, ये इनके द्वारा बोला गया है। प्रवेश पत्र यहाँ पर जो है आपको जानकारी मिल जाएगी ईमेल आईडी के द्वारा और नियुक्तियों की जो अयोग्यता रहेगी वो यहाँ पर दर्शाई गई है, किस प्रकार से आप अयोग्य हो सकते हैं। आवेदन किस प्रकार से करना है उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है, किस प्रकार से आपको आवेदन करना चाहिए। साथ साथ दोस्तों यहाँ पर रंगीन फोटो आपको लगानी होगी, ये सारी सारी चीज़ें दी गई है, किस प्रकार से आपको आवेदन प्रक्रिया में कौन सी गलतियाँ यहाँ पर नहीं करनी है। प्रमुख बात दोस्तों आपको यहाँ पर बता देते हैं कि आपकी यहाँ पर जो जाति प्रमाण पत्र है वो आपको लगाने हैं यदि आप किसी भी जाति से आते हैं विशेष से। और आपकी परीक्षा की स्कीम के बारे में बात करें तो आपकी परीक्षा में हिंदी, अंग्रेजी और गणित, पचास नंबर की हिंदी आएगी मेन, बाकी अंग्रेजी पच्चीस की और पच्चीस की यहाँ पर गणित और रीजनिंग। इसके साथ ही पोषण और स्वास्थ्य ज्ञान और शिशु और प्रारंभिक देखभाल, ये आपका सौ नंबर का सेक्शन रहेगा। तो टोटल आपका 200 नंबर का सेक्शन है, तीन घंटे का समय मिलेगा। द्वितीय खंड आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि ये इसमें सभी कैंडिडेट यहाँ पर नए हैं और ये आपका सिलेबस भी डिटेल में यहाँ पर दर्शाया गया है। जिस प्रकार से पोषण और आहार में भी यह देख सकते हैं, एक एक पॉइंट यहाँ पर दिया गया है, किशोरावस्था, गर्भावस्था, यात्री, नवजात शिशु, इस प्रकार से पूरी जानकारी यहाँ पर दर्शाई गई है। बोर्ड की वेबसाइट भी आप यहाँ पर देख सकते हैं जिसके द्वारा आप यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसमें दोस्तों यहाँ पर वैकेंसी आपकी 200 के लगभग है और ये वैकेंसी जो है वो यहाँ पर राजस्थान सरकार के अंतर्गत निकाली गई है और आप यदि फॉर्म डालना चाहते हैं तो फॉर्म डाल सकते हैं, जनरल कैटेगरी से भी डाल सकते हैं।
क्योंकि आप यदि दूसरे राज्य से आते हैं तो दूसरे राज्य के कैंडिडेट को अन्य जातियों में यहाँ पर फ़ायदा नहीं मिलता है, तो आप यहाँ पर जो है जनरल पोस्ट से भी यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं। और ये नोटिस जो है वो आपको यहाँ पर हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा, जो कि है हमारा educational kranti नाम से, वहाँ पर जाकर आप यहाँ पर विजिट कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में और भी नई जानकारी के साथ। इसी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद। जय हिंद।